नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में फिर से एक बार आपका दिल से स्वागत है। तो दोस्तों, सिलिकॉन क्या है, ये सवाल आप सभी के मन में ज़रूर आता होगा और कुछ कुछ किसानों को तो इसके बारे में बहुत सी जानकारी भी होगी, लेकिन जितनी जानकारी है उससे भी ज़्यादा इसके फ़ायदे होते हैं। तो क्योंकि ये काम ही उतना बढ़िया करता है। तो सिलिकॉन आप कैसे और कहाँ इस्तेमाल करना है, यह टॉपिक आपको अच्छा लगा हो तो भाई लाइक ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, सिलिकॉन के बारे में आज की खास बात में बहुत कुछ होने वाला है, तो उसको जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो ज़्यादा देर न करते हुए मैं हूँ दिव्यराज और आप देख रहे हो AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो दोस्तों, पहले जानते हैं सिलिकॉन की पहचान के बारे में। सिलिकॉन की पहचान बहुत आसान है, ये माइक्रोन्यूट्रिएंट से भी कम मात्रा में फसल को लगता है, लेकिन ये कम मात्रा में फसल को लगता है, लेकिन इसका ओवरडोज होने के बावजूद भी फसल को कोई हानि नहीं पहुंचती है। तो ये एक साधारण सा न्यूट्रिएंट है जो बहुत कम मात्रा में फसल को लगता है और फसल को कम पड़ने पर फसल में कुछ ब्रांचिंग नहीं होती, सेल डिवीजन अच्छे से नहीं होता, फसल मजबूत नहीं बनती है, तो ये सब प्रॉब्लम आते हैं। तो सिलिकॉन भी उतना ही महत्वपूर्ण है जैसे कि आपके मेन, सेकेंडरी और माइक्रोन्यूट्रिएंट होते हैं। तो इन सभी न्यूट्रिएंट के बीच आप अगर सिलिकॉन का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करोगे तो आपको ज़रूर उसके बेनिफिट ज़रूर दिखाई देंगे। सिलिकॉन का पीएच सात है, मतलब ना ही ये अल्कली है ना ही ये एसिडिक है। तो इसके अलग-अलग formulation आते हैं, तो उसके बारे में भी हम वीडियो में आगे बताने वाले हैं। तो दोस्तों, अब हम जानते हैं सिलिकॉन के मोड ऑफ एक्शन के बारे में। तो सिलिकॉन का दो तरीकों से इस्तेमाल होता है, एक स्प्रेइंग से और एक दूसरा ज़मीन से। तो स्प्रेइंग से जो हम सिलिकॉन का इस्तेमाल करते हैं, जब हम कोई भी formulation, सिलिकॉन का formulation जब हम अपनी फसल पर छिड़काव करते हैं तो उसका आसानी से पेनिट्रेशन, यानी वो आसानी से आपके फसल के अंदर चला जाता है। और जब आप ज़मीन में से देते हैं थोड़ी सी दिक्कत आती है, थोड़ी सी क्या दिक्कत आती है तो ज़मीन में मतलब जो जड़ें होते हैं हमारे फसल के जो जड़ें होते हैं वो सिलिसिक फॉर्म में ही जड़ों से सिलिकॉन का अपटेक होता है। तो आप किसी भी अगर और formulation में अगर सिलिकॉन का एप्लीकेशन करते हो तो उसका रूपांतरण पहले सिलिसिक एसिड में होने के बाद ही वो जड़ों से लिया जाता है। तो ये एक बात इसकी मोड ऑफ एक्शन में बहुत खास है और ये फसल को मजबूत भी बनाता है। इसकी मोड ऑफ एक्शन ऐसी है कि ये सेल वॉल को मजबूत बनाता है, स्ट्रांग बनाता है, उसकी थिकनेस भी बढ़ा देता है। तो सेल वॉल मजबूत होने से हमारी पूरी की पूरी फसल भी मजबूत हो जाती है। इसकी एक और मोड ऑफ एक्शन ऐसी है कि ये चौड़ाई और लंबाई भी बढ़ाता है। मतलब ये देखो, आप देखो, यदि सेल वॉल ही भक्कम होगी तो वो सेल तंदुरुस्त होगी और सेल तंदुरुस्त होगी तो वो जितना हो सके उतना बढ़ने का प्रयास करी थी, वो इसलिए इसके परिणाम स्वरूप फसल की लंबाई और चौड़ाई भी बढ़ जाती है। और यह इसकी एक और मोड ऑफ एक्शन अच्छी है कि यह पत्तियों का आकार भी बढ़ाता है। देखो आप, जिरेनियम हो गया आपका, मोथा हो गया, तो ये इन जैसी फसलों से तेल निकाला जाता है, इन जैसी फसलों के पत्तियों में से तेल निकाला जाता है। तो ये किसान क्या करते हैं, पत्तियों को ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा बनाने का काम करते हैं। तो ज़्यादा बड़ा बनाने के लिए आप सिलिकॉन का इस्तेमाल करोगे ऐसी फसलों में तो आपका तेल की उपज भी ज़्यादा होगी और बाकी के फसलों में भी पत्तियाँ बड़ी करने का बहुत फ़ायदा होता है। देखो पत्तियाँ बड़ी होने के बाद उसमें क्लोरोफिल भी ज़्यादा बनता है, क्लोरोफिल ज़्यादा बनेगा तो सनलाइट से फोटोसिंथेसिस भी ज़्यादा होगा, फोटोसिंथेसिस ज़्यादा होगा तो इनडायरेक्टली आपकी उपज भी ज़्यादा होगी। तो ये पत्तियाँ आकार, पत्तियों का आकार जो बढ़ता है तो इसका इनडायरेक्टली फ़ायदा हमारे उपज में भी हमें मिलता है। तो सिलिकॉन का ये एक बहुत अच्छा फ़ायदा है। आप पत्तियों का आकार बढ़ाने के लिए कैल्शियम, बोरॉन और सिलिकॉन का भी स्प्रेइंग कर सकते हो। तो एक और एक और मोड ऑफ एक्शन इसकी ऐसी है कि ये रोगों से बचने के लिए फसल में रोग प्रतिकारक क्षमता विकसित करता है। तो ये कैसे करता है, देखो वो सेल वॉल जो मजबूत बनाता है तो उसी से जो आप देखो फंगस कैसे अटैक करता है, सेल वॉल तोड़कर ही अटैक करता है। तो वो यदि आपकी सेल वॉल ही भक्कम होगी यानी कि मजबूत होगी तो वहाँ पे आपके कोई भी फंगस का इन्फेक्शन या अटैक हो ही नहीं सकता है। तो ये रोग प्रतिकारक शक्ति भी बढ़ाने का काम करता है। एक और फ़ायदा इसका और एक मोड ऑफ एक्शन ऐसी है कि ये तनाव से हमें हमारी फसल को दूर रखता है। तो कैसे रखता है, तो सेल वॉल मजबूत बनाता है। अब देखो ठंड हो गई या गर्मी हो गई, ज़्यादा ठंड भी हो गई, ज़्यादा गर्मी भी हो गई या ज़्यादा पानी दिया या कम पानी पड़ा, तो यानी कि वाटर स्ट्रेस हो गया, केमिकल स्ट्रेस हो गया या टेम्परेचर का स्ट्रेस हो गया, कोई भी तनाव हो फसल को ये उससे निकालने के लिए या उसमें टिका मतलब फसल को टिका टिका के रखने के लिए बहुत अच्छा काम करता है। सिलिकॉन का एक और मोड ऑफ एक्शन बहुत अच्छा है कि यह सन बर्निंग से बचाता है। हमारे जब फल एक मैच्योरिटी के पूर्वावस्था में एक उसको ना कोमलपन आता है तो उस उस वक्त अगर अल्ट्रावायलेट रेज हमारे फलों पर गिरते तो वो वहाँ पे बर्निंग होती, तो वो बर्निंग से बचाने के लिए भी सिलिकॉन बहुत अच्छा काम करता है। तो ये हो गई इसकी मोड ऑफ एक्शन। तो दोस्तों अभी हम जानते हैं कि मार्केट में सिलिकॉन के कौन कौन से फॉर्मुलेशन आते हैं। तो पहला फॉर्मुलेशन आता है सिलिसिक एसिड, दूसरा फॉर्मुलेशन आता है सिलिकॉन ऑक्साइड, तीसरा फॉर्मुलेशन आता है कैल्शियम सिलिकेट और चौथा फॉर्मुलेशन आता है पोटेशियम सिलिकेट। इन सभी की कीमतें और डोज अलग-अलग है। आपको, आपको मैं इस वीडियो में इन सब की जानकारी डिटेल में नहीं दे सकता क्योंकि ये वीडियो और भी लंबा हो जाएगा। मुझे एक एक करके आपको इन सभी के बारे में जानकारी देनी पड़ेगी। तो आपको यदि इन, इन सभी मतलब ये जो फॉर्मुलेशन मैंने बताए इनके बारे में डिटेल में जानकारी चाहिए तो पहले वीडियो के लाइक 2000 तक आसानी से पहुंचा दोगे आप, मेरे को ये गारंटी है। ये 2000 तक लाइक बना दो, मैं आपके बिना कहे आपको ये वीडियो बना दूंगा। नहीं तो आप एक काम कर सकते हो कि comment में मेरे को comment कर सकते हो कि भाई उससे भी जल्दी बना दो, मेरे को ज़रूरत है। तो आप मेरे को दोनों तरीक़ों से बता सकते हैं, तो उसके ऊपर वीडियो आ जाएगा। वीडियो लंबी हो जाने के कारण मैं यहाँ पे उसके बारे में डिटेल में यहाँ पे नहीं बता सकता, किसी और वीडियो में मैं उसके बारे में आपको ज़रूर जानकारी दे दूंगा। तो दोस्तों सिलिकॉन का इस्तेमाल हम लगभग सभी फसलों में इस्तेमाल कर सकते हो, खासकर आप तरबूज खरबूज जैसी फसलों में इसका इस्तेमाल करोगे। आप देखो जहाँ पे नदी किनारे जो रेतीली ज़मीन होती है वहाँ पे तरबूज खरबूज का उपज बहुत अच्छा आता है। वहाँ पे तो उन ज-, उस ज़मीन में जो जो फसलें अच्छी आती है वो फसलें अगर आपके खेत में अच्छी आनी चाहिए तो आपको वो अलग से सिलिकॉन देना पड़ता है। तो रेत में भी सिलिकॉन होता है, सिलिकॉन रेत से ही बनता है भाई। तो वो तरबूज खरबूज की फसलें रेतीली ज़मीन में क्यों अच्छी आती है, क्योंकि वो सिलिकॉन की ज़्यादा रिक्वायरमेंट करते हैं। तो ऐसी कुछ फसलें होती है तो उनको ज़्यादा बढ़ाने के लिए सिलिकॉन की बहुत ज़रूरत होती है। और आप ऐसे भी आप अपनी फसल को सिलिकॉन एक्स्ट्रा दे देंगे तो वहाँ पे आपको बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिजल्ट आएंगे, यानी कि बहुत ज़्यादा अविश्वसनीय वो आपको रिजल्ट मिल सकते हैं। तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करेंगे आपके किसी भी फसल में, ये आशा रखता हूँ। और अब खास बात बताने से पहले एक छोटा सा intro देख लीजिए। तो दोस्तों आज की खास बात में मैं जाते जाते आपको एक अच्छी जानकारी देना चाहता हूँ कि भाई दो फॉर्मुलेशन के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दे दूंगा यहाँ पे, जिसका आप इस्तेमाल अभी से आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो पहला है सिलिसिक एसिड और दूसरा है सिलिकॉन ऑक्साइड। मार्केट में जो सिलिसिक एसिड आता है वो ज़्यादातर आपके स्टिकर में डालकर आता है। तो स्टिकर में डालने का पर्पज़ यही है कि वो उनको स्टिकर के रिजल्ट बहुत बढ़ाने होते हैं। तो स्टिकर से क्या होता है, जो सिलिकॉन मजबूती देता है, आपका पेनिट्रेशन बहुत अच्छे से करता है वो, उसके कारण ये क्या करते हैं स्टिकर में सिलिसिक एसिड डालते हैं। तो आप देखो भाई सिलिसिक एसिड से कितना फ़ायदा होता है। लेकिन ये जो स्टिकर में सिलिसिक एसिड डालते हैं ये बहुत कम मात्रा में होता है सिलिकॉन ऑक्साइड के तुलना में। तो मार्केट में जो भी सिलिकॉन ऑक्साइड आता है मार्केट में, तो सिलिकॉन ऑक्साइड में ज़्यादा क्वांटिटी होती है, यानी कि आप देखो सिलिकॉन ऑक्साइड में लगभग 50 से 60 प्रतिशत तक के सिलिकॉन आता है। तो आपको यदि ज़्यादा भी मिलता है पचहत्तर अस्सी प्रतिशत, तो आप वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रतिशत वाला सिलिकॉन का इस्तेमाल करोगे तो आपके फसल में ज़्यादा से ज़्यादा उसके रिजल्ट भी आपको दिखाई देंगे। मेरे मेरे मुताबिक तो आपको सिलिकॉन का हर एक स्टेज में, यानी कि हर एक एप्लीकेशन, आप ड्रिप एप्लीकेशन करते हो, फर्टिगेशन करते हो, तो उसमें एक एक किलो या आधा आधा किलो आपसे जितना बन बन सके उतना आपको इस्तेमाल करना है। यहाँ पे मैं किसी कंपनी का आपको नाम नहीं बता रहा हूँ, आप किसी भी कंपनी का ले लो, अच्छे से कंपनी का ले लो, अच्छे क्वालिटी का ले लो, उसका रिज़ल्ट आपको सौ प्रतिशत मिलेगा ही मिलेगा। और जैसा कि आपके सिलिकॉन जितना महत्वपूर्ण है वैसे ही आपके बाकी के न्यूट्रिएंट भी महत्वपूर्ण है। तो उनकी ज़्यादा जानकारी जानने के लिए इस इस प्लेलिस्ट पे क्लिक करें और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।